हेलो दोस्तों, bihar police fireman का एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो चुका है, लेकिन अभी सर्वर बिजी होने के कारण एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में काफ़ी परेशानी हो रही है। चलिए आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि किस प्रकार से अभी आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा बस देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को सी एस बी सी यानी कि central selection board of constable की ऑफिशियल साइट पर आ जाना है और बिहार फायर सर्विस वाले सेक्शन पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग बिहार फायर सर्विस पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ एक लिंक दिया गया है, download your e admit card for written exam for fireman in Bihar fire service, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को डाउनलोड जीरो वन ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस रिटर्न एग्जाम एडमिट कार्ड, इस पर क्लिक करना है। डाउनलोड एडमिट कार्ड पर क्लिक करने के बाद एडमिट कार्ड डाउनलोड होने वाला सेक्शन ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या मोबाइल नंबर, फॉर्म फिलअप करते वक्त आप लोगों ने जो भी मोबाइल नंबर दिया था वे मोबाइल नंबर भर लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर है तो मोबाइल नंबर भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर रजिस्ट्रेशन नंबर याद नहीं है तो आप लोग मोबाइल नंबर भर सकते हैं। मोबाइल नंबर भरने के बाद आप लोग डेट ऑफ बर्थ भर लीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद आप लोग यहाँ कैप्चा फिलअप कर लीजिएगा। कैप्चा फिलअप करने के बाद आप लोग सबमिट वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा। सभी डिटेल फिलअप करने के बाद जैसे आप लोग सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका सारा डिटेल आ जाएगा। Registration number, name, roll number, exam centre, mobile number, email address, category, gender, date of birth, father's name, mother's name, आपका सारा डिटेल आ जाएगा। आप लोगों को यहाँ उसके बाद download written exam admit card पर क्लिक करना है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को download written exam admit card पर क्लिक करना है। तो download written exam admit card पर क्लिक करने के बाद आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। अगर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के क्रम में कुछ ऐसा आ जाता है तो आप लोगों को दो तीन बार रिफ्रेश करना है। जब आप लोग दो तीन बार रिफ्रेश करेंगे तो अगला पेज खुल जाएगा। इसी प्रकार से आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अभी सर्वर बहुत ही बिजी है, इसलिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में काफ़ी परेशानी हो रही है। इसी प्रकार से आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।